Hello my friends, welcome to our channel. I am Prem Kumar and in this video we are going to discuss about supercomputer. देखिए ये दोनों लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश दोनों वाले के लिए इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे हम लोग बस कीवर्ड लिए हैं और माइंड मैप के लिए थ्रू ये डिस्कस करेंगे। बस कीवर्ड की पॉइंट्स लिखा है मैंने। और यहाँ पे देखिए super computer हिंदी में लिख दिया, इसका हिंदी में संगणक बताऊँ क्या, ये इतना तो बेसिक्स आप लोग सब समझते ही होंगे। और नेक्स्ट टॉपिक एक अग्निपथ हम लोग लाएंगे, ये पॉलिटी का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का। देखिए साइंस एंड टेक में हम लोग बहुत सारे टॉपिक करा चुके हैं, अगर नहीं देखो तो जाकर देखिएगा। Biotechnology, nano technology, space technology का कुछ टॉपिक्स और बेसिक्स तो आप लोग किसी बुक से नोट्स कोचिंग का फॉलो करो तो वहाँ से करिएगा। हम लोग केवल करंट करा रहे हैं। और जैसे कि आप मान लीजिए स्पेस में साइंस एंड टेक का, सॉरी ये साइंस एंड टेक का रोल कहाँ कहाँ है, ये सब पी वाई क्यू क्वेश्चन आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। और जो भी साइंस सॉरी स्पेस का कैसे विकास हुआ है, क्या डेवलपमेंट अचीवमेंट है, वो सब आप लोग स्टेटिक नोट्स जरूर पढ़ेंगे। और यहाँ पे हम लोग देखिए super computer बहुत न्यूज में है तो इसलिए हम लोग पढ़ लेते हैं, क्योंकि इंडिया का एक Supercomputing Mission भी था 2015 का, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में हो सके पूछा भी जा सके। BPSC में I think पूछा हुआ भी पहले क्वेश्चन है, तो ये एक लेटेस्ट डेवलपमेंट भी है, तो आप लोग और सब टॉपिक देख लीजिएगा। और I R का मैराथन सेक्शन डाल दिया गया है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। सभी international organisation G twenty G seven सभी एक ही वीडियो में है। और जो भी इंडिया का रिलेशन है नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, सभी को एक वीडियो में क्लब करके डाला गया है। देखिए ये जी एस पेपर टू में आता है, तो हम लोग एस टी एक करंट का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है साइंस का था और जो भी बेसिक्स है तो हम लोग डाल दिए हैं, आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं। और सेवन थर्टी डे का स्ट्रेटजी भी डाला हुआ है, जाकर देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे अभी तक चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलिए यहाँ पे बस यही कहना है कि ये super computer होता क्या है, तो आप लोग जानते ही होंगे ये एक तरह का कंप्यूटर ही है, बस नाम में जुड़ गया सुपर, तो ये हो गया सुपर से भी ऊपर। तो ऊपर कैसे होगा, तो इसका परफॉर्मेंस बहुत हाई लेवल का होता है। तो ये इसका जो स्पीड है, एक फ्लॉप्स नाम का आप चीज़ सुने होंगे, यूनिट फ्लॉप्स, तो ये क्या होता है इसका, तो पर सेकेंड में क्या होता है फ्लोटिंग, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये floating point operation per second. तो floating point operation per second full form का कोई ज़रूरत है नहीं, बट ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि ये होता क्या है। तो ये मतलब, मतलब कि एक सेकेंड में कितना ये फ्लोटिंग कर रहा है, उस टाइप का चीज़ है, तो ये ध्यान रखना है आपको। और ये इंडिया का जो Supercomputing Mission मैंने बताया 2015 में चला था, और ये super computer जो है tens of thousand of processor इसमें रहता है, और ये बिलियन और एंड ट्रिलियंस ऑफ कैलकुलेशन को एक साथ काम करता है ये पर सेकेंड में। और इसका इसीलिए सिग्निफिकेंस है, बहुत ही फास्ट है, फ्लॉप में ये नापते हैं, सेफ्टी इसका अच्छा है रियल वर्ल्ड में। और यहाँ पे देख सकते हैं जो, जो भी मिनरल एक्सटेंशन करता है और वेदर का फोरकास्टिंग जो भी करता है, जैसे मौसम का पूर्वानुमान लगाना हो तो ये सब बहुत ही एग्जैक्ट डाटा कुछ हद तक सही निकालता है। और जो भी ये इंडस्ट्रियल इफिशियंसी है उसको भी, और डाटा माइनिंग, ये सब आप लोग ये कीवर्ड है, आप लोग सर्च कर सकते हैं। इसको हम लोग टेक्नोलॉजी में नहीं जाएंगे, डिफेंस मिशन में भी काम आता है। और देखिए super computer से हम लोग बहुत ही चीज़ में, आप लोग बैंकिंग सेक्टर बहुत ही चीज़ में ये कर सकते हैं, हम लोग उसको आगे देखते हैं। ये लेवल ऑफ परफॉर्मेंस इसका अच्छा होता है कंपेयर टू जो भी ये वो जनरल कंप्यूटर होते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना कीवर्ड पॉइंट यहाँ दिखाता हूँ कि इंडिया में अभी कौन कौन सा super computer है। तो एक परम शिवाय है, देखिए शिवाय मूवी नहीं, परम शिवाय, param siddhi, ये I think सब आप लोग जानते होंगे इंडिया का सबसे सुपर फास्ट कंप्यूटर है। और ये वर्ल्ड का कौन है ये आप लोग कमेंट बताइएगा। तो फुगाकू पहले था, अभी कौन है जल्दी से बताइए। पीटी में हम लोग कवर किए थे। और आप लोग ये अड़सठवां BPSC पीटी के लिए अगर यूटोरिया five thousand M C Q book लगाना चाहते हो तो हमारे चैनल पर मैराथन सेशन डाला गया दस सेट का, तो आप लोग देख सकते हैं। तो ये देखिए, ये आपका फ्रंटियर है, ये अमेरिका का सबसे टॉप पे है। ये प्रत्युष और मिहिर नाम का भी इंडिया में कंप्यूटर है, super computer परम गंगा भी है और सी डैक के द्वारा लागू किया गया है। तो सी डैक का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? तो centre for development of advance computing. तो ये चीज़ होता है, इसको आप लोग नोट कर लेंगे। तो इसका हिंदी तो मैं नहीं बता पाऊंगा। तो ये चीज़ आप लोग देखिए हिंदी में ही डिस्कशन है, तो हिंदी वाले कहते थे हिंदी में कुछ करिए, तो ये चीज़ आप लोग हिंदी में लिख सकते हैं। मैं की पॉइंट बस उठाया है। तो देखिए यहाँ पे क्यों ज़रूरत है इस, इस सुपर कंप्यूटिंग में इन्वेस्ट करने के लिए, super computer और बनाने के लिए इंडिया की तरफ से। तो इन्वर्ट करने इन्वेस्ट करने का ज़रूरत इसलिए है क्योंकि जैसे मान लीजिए कि कोई भी वेलफेयर प्रोग्राम हम लोग चला रहे हैं, मान लीजिए डीबीटी, तो ये सब कंप्यूटर के थ्रू और इंटरनेट ऑनलाइन के थ्रू ही ये चीज़ें एक दूसरे के पास ये जाती है। तो इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा कम, ये जो बैंकिंग सिस्टम है ये सब में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। जो भी ई गवर्नेंस आप सुने होंगे, ये गवर्नेंस को इलेक्ट्रॉनिक्स बना इलेक्ट्रॉनिक्स बनाने के लिए ये सब चीज़ें आपको जो है इनहेंस होंगी, स्ट्रेंथन होंगी, मजबूती मिलेंगी। और यहाँ पे देखिए ये साइक्लोन और ड्रॉट्स, जो भी वेदर का फोरकास्टिंग करना है, जो भी ये डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए ये बहुत ही ये कारगर साबित होगा। और यहाँ पे बेटर प्लान इंफ्रास्ट्रक्चर, जो भी संरचना है और संरचना है उसका आप लोग प्लान बनाने में ये सक्षम हो पाएंगे अच्छे से। और जो भी ग्लोबल लेवल पे ये प्रतिस्पर्धा है, जो कॉम्पिटिटिवनेस है, उसको ये करने के लिए भी ये इंडिया को इसमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। क्योंकि जैसे देखिए फ्रंटियर बना लिया और भी किस चीज़ में ये कंप्यूटर है तो आपको डाटा में काम आएगा, तो सेटेलाइट में, ये साइंस एंड टेक में, सब में ये काम ये ज़रूरी है। देखिए तो इशू देखते हैं कि इसको डेवलप करने में मान लीजिए अगर आप चाहते हैं कि super computer बनाए इंडिया, तो क्या क्या इशू देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो ये देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट इशू क्या क्या है। तो आर एन डी, ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जिसको कि आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, विकास, और ये रिसर्च को क्या बोलते हैं, जो बोलते हो आप लोग इसको कर लीजिएगा। देखिए डिपेंडेंट ऑन इंपोर्ट, जो हम लोग इंपोर्ट करते हैं बहुत सारे चीज़, जैसे कि देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स का मैक्सिमम चीज़ हम लोग जो पार्ट्स पुर्जा है वो मंगाते हैं और इंडिया में असेंबल करते हैं चाइना से मंगाकर। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं जो हम लोग इंपोर्ट करते हैं, तो ये हम लोग मतलब कि डिपेंडेंट हैं, तो इसको थोड़ा सा इशू है। तो इसी को चैलेंज में आप लोग जाइएगा तो वहाँ पे लिखिएगा कि डिपेंडेंसी को कम किया जाना चाहिए। जो भी स्किल्ड वर्कफोर्स है यहाँ पे इंडिया में बहुत कम है, आप लोग जानते होंगे इतने ही इंजीनियर बेरोजगार हैं। जो डाटा सर्वे आता है उसके अनुसार बताया जाता है कि बहुत सारे लोग पास स्किल नहीं है जॉब करने के लिए। तो अभी के टाइम में बहुत इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, आपको अगर चाहिए big data, artificial intelligence, quantum computing, super computing, तो ये सब में आप लोग अपना करियर बना सकते हैं। देखिए अभी तो आप लोग BPSC में करियर बना रहे हैं, यूपीएससी में। High cost of installing super computer, और super computer को अगर कहीं पे इंस्टॉल करना है तो बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट लगता है। देखिए आप जैसे कि आईआईटी रुड़की में या आपको आईआईटी खड़गपुर में ऐसे बहुत सारा ये लगा हुआ है, तो ये सब आप लोग पीटी के लिए देख लीजिएगा, यहाँ पे मेंस के इंपॉर्टेंट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे अगर देखना चाहिएगा वे फॉरवर्ड ये क्या होगा इसके लिए, ये क्या बोलते हैं इसको, super computer के लिए, तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो इंडिजीनियस डेवलपमेंट है, मतलब कि जो देश के स्वदेशी विकास करने का जो तरीका है उस पर हम लोग वर्क करें, किसी और देश पे डिपेंडेंट नहीं बने। और जो Supercomputing Mission है हम लोग का जो 2015 का, उसको और भी अच्छे से इंप्लीमेंट करके स्ट्रेंथन किया जाए, उसको और इन्हेंस करने की ज़रूरत है, मतलब बढ़ावा दिया जाए। और देखिए नेशनल आईपीआर जो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का जो रिजीम पॉलिसी है 2016 का, उसको भी और फोकस करने का ज़रूरत है, उस पर और वर्क करने का ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए ह्यूमन रिसोर्स जो है उसको और जनरेट किया जाए और स्किल प्रोड्यूस किया जाए, स्किल दिया जाए और स्किलफुल बनाया जाए वर्कफोर्स को। और जो भी इंस्टीट्यूशन है जैसे कि सीटेक मैंने ऊपर ही बताया है, centre for development of advance computing, इसको और भी स्ट्रेंथन करने का ज़रूरत है। और कंक्लूजन आप अपने अकॉर्डिंग क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लिखेंगे कि भविष्य इसका बहुत ही अच्छा है, इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए इंडिया को, और इसके थ्रू हम लोग ये एक अलग तरह का ये अचीवमेंट प्राप्त कर सकते हैं ये आप लोग ग्लोबल लेवल पे। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग ये यूसीसी का डिस्कस करेंगे, ये आपको पॉलिटी का टॉपिक हो जाएगा, पाला और ये मौर्य का हम लोग ये एक ये देखेंगे, ये ओनली फॉर्मेट देखेंगे और इसमें की पॉइंट लेकर हम लोग ये रिवीजन फास्ट रिवीजन करने का प्रयास करेंगे। ये भी फास्ट रिवीजन ही था, तो इसमें थोड़ा सा मैंने की पॉइंट लिख दिया था आप लोगों के लिए। ऑर्गेनिक फार्मिंग का टॉपिक हो चुका है, अगर नहीं देखो तो जाकर देख लीजिएगा। एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel, it's my humble request कि शेयर करिए वीडियो को एंड चैनल को थोड़ा सपोर्ट करिए ग्रो कराने में। और हम लोग का आप लोगों के साथ ऑल द बेस्ट है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा और आप लोग जल्दी लगे रहें और, और मैराथन सेशन डाल दिया गया आई आर का, आप लोग जरूर देख लेंगे। एंड बस thanks again, all the best, stay tuned with us.